चीन जहां एक ओर Ladakh में दबंगई दिखा रहा है, नेपाल और भूटान के गांवों पर डेरा जमा चुका है, तो पाकिस्तान और श्रीलंका में जड़ें जमा चुका है। लेकिन इस बीच चीन का साया श्रीलंका के रास्ते भारत के दक्षिणी छोर यानी कन्याकुमारी तक पहुंच चुका है। श्रीलंकाई संसद में पिछले दिनों पारित हुए Colombo port city economic commission bill ने देश की राजधानी कोलंबो में एक नए चीनी प्रांत की राह खोल दी है। एक चीनी कंपनी कोलंबो में 153 एकड़ जमीन की 99 वर्षीय लीज के बदले स्पोर्ट सिटी का निर्माण कर रही है। इस बिल के जरिए स्पोर्ट सिटी के निर्माण के लिए एक आयोग की मंजूरी की गई है। 7 सदस्यीय आयोग ही पोर्ट सिटी में एंट्री, टैक्सेशन समेत सभी फैसले लेगा। यहां एंट्री के लिए भी विशेष पासपोर्ट की जरूरत होगी और श्रीलंकाई करेंसी की बजाय यहां विदेशी करेंसी के इस्तेमाल की छूट होगी। चीनी प्रभाव को देखते हुए तय माना जा रहा है कि यहां चीनी करेंसी युआन ही चलने वाली है। रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि इससे भारत के लिए दक्षिणी छोर पर नया खतरा पैदा हो गया है, क्योंकि कोलंबो से कन्याकुमारी की दूरी केवल 290 किलोमीटर ही है, यानी इतनी नजदीक चीन का स्थायी बेस हो जाएगा। एक्सपर्ट मान रहे हैं कि कोलंबो पोर्ट सिटी में इकोनॉमिक जोन बनाना तो सिर्फ शुरुआत है। श्रीलंकाई संसद ने जिन 7 सदस्यीय आयोग को मंजूरी दी है, उसमें से 5 सदस्य श्रीलंका के और 2 तो चीन के होंगे। पोर्ट सिटी बना रही कंपनी चीन की सरकार से समर्थित है, लिहाजा आयोग के जरिए चीन यहां पर खुद राज करने वाला है, या ठीक से कहें तो अब श्रीलंका नहीं बल्कि डायरेक्ट चीन का ही राज चलने वाला है। दोस्तों, फिलहाल भारत के लिए 4 मोर्चों पर बड़ी चुनौती देखने को मिल रही है। पहला मोर्चा है पाकिस्तानी फ्रंट पर चीन की मौजूदगी। दोस्तों, चीन और पाकिस्तान की दोस्ती किसी से छुपी हुई नहीं है। चीन पाकिस्तान में China पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के तहत 62 बिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है और इस निवेश के बदले पाकिस्तान की पूरी विदेश नीति में ही उसकी दखल हो चुकी है। बड़ी बात तो यह है कि अब अमेरिका पाकिस्तान से पलायन कर चुका है। फिलहाल चीन और रूस यहां पर एंटर हो चुके हैं, जो भारत के लिए बड़ा सिरदर्द बनने वाले हैं। भारत के लिए दूसरी बड़ी चुनौती है नेपाल और भूटान में चीन की दखल। दोस्तों, नेपाल में चीन अंदर तक घुस चुका है। एक तो वो नेपाल की जमीन पर कब्जा कर रहा है, तो दूसरी ओर राजनीति में पूरी तरह से दखल बढ़ा चुका है। इंफ्रास्ट्रक्चर निवेश के नाम पर चीन ने कर्ज का जाल बिछाया। यहां तक कि कुछ दिनों पहले तक नेपाली पीएम ओली भारत विरोधी बयान तक देने लगे थे। फिलहाल यहां राजनीतिक संकट में चीन बड़ा गेम खेलने में लगा है, तो वहीं दूसरी ओर भूटान से भी बड़ी खबर है, जहां चीन पांव पसार रहा है। भूटान में चीन ने कई गांवों को अपने कब्जे में ले लिया है। डोकलाम विवाद भी भूटान की जमीन को लेकर ही हुआ था और इन दिनों दोनों देशों पर चीन की दखल भारत के लिए बड़ा सिरदर्द पैदा करने वाली है।
भारत के लिए तीसरी बड़ी चुनौती है अरुणाचल प्रदेश, सियाचिन और लद्दाख में चीन का संकट। दोस्तों, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्रों में हम लगातार चीन का सामना कर रहे हैं। चीन की वजह से ही प्रकृति की सबसे विषम परिस्थितियों में हमारे जवान लगातार सीमा पर डटे हुए हैं। तो अरुणाचल प्रदेश में चीन लगातार घुसपैठ कर रहा है, यहां तक कि उसने लंबे चौड़े भूभाग पर कब्जा भी कर लिया है। पिछले दिनों उसने यहां पर बाकायदा एक गांव भी बसा लिया था। तो वही लद्दाख में हालिया तनाव हर भारतीय जहन में ताजा है। गलवान घाटी में खूनी संघर्ष और लंबे तनाव के बाद चीन अब पीछे हटा, लेकिन हर मोर्चे पर वो दोबारा से धोखे की कोशिश में लगा है, क्योंकि यहां फिर से चीन ने अपनी फौज की तादाद बढ़ा दी है और हथियारों का जखीरा भी तैनात कर दिया है। तो वहीं भारत के लिए चौथी बड़ी चुनौती है हिंद महासागर में चीन की मौजूदगी। दोस्तों, हिंद महासागर में चीन लगातार अपनी पहुंच बढ़ाता जा रहा है और वो भारत के कन्याकुमारी से महज 290 किलोमीटर की दूरी पर जम चुका है। अभी तक यहां कोई सैन्य बेस नहीं है, लेकिन कोची और विशाखापट्टनम समेत कई बेस इसी क्षेत्र में हैं। दरअसल श्रीलंका ने 2017 में कोलंबो के निकट हम्बनटोटा द्वीप में भी पोर्ट सिटी चीनी कंपनी को 99 साल के लिए लीज पर दे दी थी, मगर अब कोलंबो पोर्ट सिटी का मामला अलग है। यहां चीनी company China harbour engineering company को 99 वर्ष की लीज पर 153 एकड़ जमीन देने के साथ ही इसे स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाया जा रहा है और इसका पूरा प्रबंधन एक आयोग के हाथ में होगा जिसके जरिए चीनी शासन चलेगा। अब जाहिर सी बात है कि भारत के इतने नजदीक चीन का पहुंचना बहुत बड़ा संकट पैदा करने वाला है। दोस्तों, भारतीय नौसेना के पूर्व प्रमुख एडमिरल अरुण प्रकाश की अगर हम माने तो चीन कोलंबो पोर्ट सिटी को सैन्य बेस बनाने से बाज नहीं आने वाला है। दोस्तों, भारत के ठीक सामने श्रीलंका की हृदय स्थली में बैठकर चीन अपनी सैन्य गतिविधियां वहां से अच्छे से ऑपरेट करना चाहेगा। उसके युद्धपोत और पनडुब्बियों का आशियाना वहां बनने लगेगा, तो असली और कठिन सैन्य चुनौती पेश होना स्वाभाविक है। श्रीलंका के हम्बनटोटा द्वीप में भी चीन 99 साल की लीज पर जमीन ले चुका है, यानी अब कोलंबो में उसकी पेट एक और बड़ी चुनौती बन चुकी है। लेकिन ऐसा नहीं है कि भारतीय नेतृत्व के लिए खतरे की आहट पहली बार हुई है, बल्कि भारत के भौगोलिक रिश्ते से गहराई से बंधा होने के बावजूद श्रीलंका अब हमारे हाथ से फिसल चुका है। तो हमें यह देखना होगा कि चूक आखिर कहां पर हुई है। जिस पोर्ट और प्रोजेक्ट पर चीन ने बाजी मार ली, वहां भारत ने भी पहुंचने की कोशिश की थी, लेकिन डिप्लोमेसी, निर्णय लेने में देरी और स्ट्रेटेजिक दूरदर्शिता के अभाव ने कामयाब नहीं होने दिया। रक्षा मंत्रालय और विदेश मंत्रालय के निर्णय में खामी आई। यहां तक कि श्रीलंका और भारतीय नौसेना के बीच गहरे रिश्ते होने के बावजूद भी कोई फायदा यहां पे नहीं मिल पाया। श्रीलंका की नेवी के पास फिलहाल जो दो सबसे बड़े पोत हैं वो गोवा के शिपयार्ड में ही बने हैं। उनके सेलर से लेकर चीफ तक की ट्रेनिंग भारतीय प्रतिष्ठानों में हुई है। इसके बावजूद चीन वहां अपने पैर जमाने में कामयाब हो गया। तो वहीं ईरान के चाबहार पोर्ट की कहानी भी फिलहाल कुछ ऐसी ही बन चुकी है। ये पोर्ट भी लगभग भारत के हाथ से फिसल चुका है। वहीं हिमालयी राज्य नेपाल तो हमारे जमीनी स्तर से जुड़ा हुआ था, लेकिन आजकल वो भी नाराज चल रहा है। तो दूसरी ओर बांग्लादेश में शेख हसीना जैसी मित्र प्रधानमंत्री होने के बावजूद बांग्लादेश से रिश्ते उतने अच्छे नहीं हैं। म्यांमार से लेकर मालदीव तक भारत की डिप्लोमेसी में बदलाव की दरकार देखी जा रही है, क्योंकि चीन लगातार भारत को घेरता जा रहा है, जो आने वाले वक्त में बड़ा खतरा बन सकता है।